जार्खन में कई ऐसे किसान हैं जो अपनी खेती से अपनी पहचान रखते हैं ऐसे किसानों की पहचान ना सिर्फ आस पास के गाउं में बलकि प्रेरना के तोर पर पूरे देश के किसानों के बीच होती है खूटी में एक ऐसे ही किसान चर्चा में हैं इसमें किसान की मदद कर रहा है मन्रेगा इसी के तहत बागवानी और खेती से जुड़े खूटी जिले के तोरफा प्रकंड के कुमार्क निवासी मुलिया भेंगरा का घर अब पहले जैसा नहीं रहा इस्तिती बदली है घर के लोगों को पौस्टी काहार के साथ साथ महिलाओं को कुपोसन से भी मुक्ति मिल रही है बच्चे स्कूल जाने लगे हैं यह सब मन्रेगा से लगी आम की फसल के कारण संभाव को सका है मुलिया के बगानों की कीमत बढ़ रही है कई बहतरिन किस्म के आम लगे हैं इन्होंने 245 आम के पौधे साल 2016 में लगाए थे बीते साल इसने अपनी पहली फसल दी इस बार पहली फसल से जादा की उम्मीद है मुलिया बिते साल 50,000 रुपे कमा पाई थी इस बार उन्हें एक लाग से अधिक क्याम की बिकरी की उम्मीद है खूटी जीले के अन्य प्रखंडों में भी मुलिया जैसे कई लोग हैं जिनके खेतों की शोभा आम की फसल बढ़ा रही है तोरपा प्रखंड के ही वाल्टर ने 20 एकड में आम की फसल लगाई है तोरपा में मन्रेगा के ब्यापक पैमाने पर आम की खेती 2006 हमें शुरू हुई थी यह योजना केवल ग्रामिनों के कमाई के लिए नहीं थी इसका उद्देश से यहां रहने वाले लोगों को कुपोशन सेम मुक्ति के लिए भी था इते साल मैंने आम बहुत बढ़िया फ़ला था और करिब करिब जिनका सोटा बगवान है मैंने 50-60 पौधा तो अभी मैंने 8-10,000 इंकम हुआ है और जिनका ज्यादा पौधा है उनका तो ज्यादा ही इंकम हुआ है यह अम बगवाणी जो है हम लोग का पंचयत में बारस सो इकड लगभग-लगभग अम बगवानी लगवाए है जो स्टाफ हैं, उनके मर्ग दर्शम से अब बहुत ही गाउं का काया प्लट हो गया है, बगवानी के माध्याम से फिर खेती पारी के माध्याम से भी अभी बहुत ही अच्छा काम हुआ है, और आज भी कुछ लोग आया थे, इंसाल कैसे हम लोग को खेती करेंगी इसके फिसा में चर्चा हुआ है, अब टमाटारा और ये मक्काई को इनसाल ग्रिहत रुप में घेती करने का प्लान बना है, 2015 या 16 में, 15 में साज, हम पूछे चाचा आप कितना काम बेचे, 65,000 का बेचे रे, आईशा करके हमको बताए, तो कितना ठोपेड़ा, 40 हो, हम सोच रहे हैं, उ 2015 से हम लागाएंगे, लागाएंगे, यहां पर ये हम लोग का पांच इकड़, एकी जग़ प्लोट है, तो पांच इकड़ में हम आम ही लागाएंगा और कुछ नहीं, ताकि हमको भवी से में, जब हम बुढ़ा होंगे, तब तक हम लेते रहेंगे, ऐसा सोच करके, उसी से हम प्रेद हो गया, हम को लगाना ही लगाना है, तो पिछली बार कितना कमाये थे इससे, पिछली बार हम से हम चलू आए थे इसका अशर अब दिखने लगा है स्वास्त की स्थिति भी सुधर रही है गैर सरकारी संस्था प्रदान ने अहम भूमिका निभाई कि अगर इसके तहत में लोगों का आजीवी का देनी है तो एक ऐसा टेक्निकल टीम होना बहुत जुदी है और चुकि मंदेगा के अंदर में हुमन रिसोर्स की काफितमी है तो इस तरह का CSOs है अच्छा काम कर रहे है उनको एंपैनल करें आप उनके टीम दीजे जिसमें के टे प्रदान की टीम दिन रात लोगों को यह समझाने की कोशिश कर रही है कि यह स्कीम आम लोगों के फायदे के लिए है शुरू में छह साथ परिवार ने आम के पौधे लगाए राज्य में एक बार फिर बिर्साहरित क्रांती योजना शुरू की गई है यह भी मन्रिगा के तहत ही चल रही है इसमें प्रती एकर साढ़े चार लाग का प्रावधान किया गया है इसमें एक बागवानी मित्र रखने का भी प्रावधान है अगर आप भी आम की फसल या इस तरह की योजना का लाव लेना चाहते हैं तो मन्रिगा के तहत ऐसी कई योजनाएं आपका इ तार नहीं